Hello guys, Tech Tales channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपके windows पीसी में camtasia में जो है जब भी आप अपनी वीडियो फाइल जो है यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहे हैं, उसके बाद जो है आपकी जो फाइल है उसकी जो लेंथ है वीडियो फाइल की वो ऑटोमेटिकली शॉर्ट हो रही है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो वीडियो की जो एक्चुअल लेंथ है वन मिनट फिफ्टी सेकेंड की लेंथ है, यहाँ पे वो जो है थर्टी सेकेंड की शो कर रहा है। जैसे कि अभी मैं आपको मेरा वीडियो प्लेयर में ये वीडियो प्ले करके बताऊंगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं वन मिनट फिफ्टी सेकेंड्स की ये वीडियो लेंथ है, बट यहाँ पे camtasia में सिर्फ वो जो है ट्वेंटी नाइन सेकेंड की ही शो कर रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं वो ऑटोमेटिकली वीडियो लेंथ शॉर्ट हो रही है camtasia में। अगर आप भी इस तरह का प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो इसके लिए मैं आपको एक ही ईजी और सिंपल सोल्यूशन बताऊंगा इसको फिक्स करने के लिए। आप अपनी जो फाइल है यहाँ पे लोड कीजिए, लोड करने के बाद उसको जो है टाइमलाइन पे ऐड कीजिए और आप अपने वीडियो फाइल पे राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आपको जो है सेपरेट ऑडियो एंड वीडियो का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक कीजिए इस तरीके से, और अब आपकी जो ऑडियो फाइल और वीडियो फाइल दोनों सेपरेट हो गई है। अब आपको जो है क्या करना है, यहाँ पे आपकी जो वीडियो फाइल है आपको जो है इस तरीके से उसको जो है जहाँ तक आपकी वीडियो लेंथ है वहाँ तक आपको जो है इस तरीके से उसको जो है खींच कर उसको बड़ा कर लेना है इस तरीके से, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों वन पॉइंट फिफ्टी सेकेंड की हमारी जो वीडियो लेंथ है अभी वो कंप्लीट हो गई है, बट इसका जो ऑडियो है आप इसको जो है कंप्लीट जो है नहीं कर सकते, वो इतना ही रहेगा। अब आपको जो है इसके बाद में आपको इसके ऊपर वॉइस ओवर देना पड़ेगा, आपकी जो ऑडियो फाइल है वो आपको जो है डिलीट करना पड़ेगा, ठीक है। इस तरीके से आप अपने फाइल को जो है वॉइस ओवर देके आप अपना वीडियो जो है कंप्लीट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इजीली उसको जो है फिक्स कर सकते हैं। मैं भी कई दिनों से सेम प्रॉब्लम फेस कर रहा था, फाइनली मुझको जो है ये इजी और इसका सिंपल सोल्यूशन मिल गया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारा वीडियो पसंद आ गया हो। अगर आ गया हो तो दोस्तों लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए, क्योंकि इसी तरह के अमेजिंग इंटरेस्टिंग डेली वीडियोज़ हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.